शुरू करते हैं जंगे अवाद और कल से ही ये सवाल उठा है कि क्या यूपी में वक्ट से पहले वधान सभा के चुनाव होंगे? ये सवाल इसलिए उठा है कि क्यों यूपी के CM अखिलेश्ट ने सुबे में समय से पहले चुनाव के संकेत दिये हैं? शड्यूल के मुताबिक यूपी में विधानसभा के चुनाव अगले साल होने हैं, लेकिन C.M. अखेलेश ने इस साल दिसंबर में ही चुनाव होने की बात कही है UP में 2017 में होने वाले विधानसवा चुनाव वक्त से पहले हो सकते हैं इसके संकेत खुद UP के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने दिये हैं सोमवार को एक कारकरम में CM अखिलेश यादव ने सुबह में जल्द चुनाव होने की बात कही अखिलेश ने कहा कि ये मुम्किन है कि राजी में विधानसबा चुनाव समय से फैले यानि दिसंबर में ही हो जाएं अखिलेश ने समाजवादी पार्टी के फिर से सत्ता में लोटने का भी दावा किया उन्होंने कहा कि यूपी में स्पी नंबर वन है और आगे भी रहेगी सियम अखिलेश यादों ने इफशारों इफशारों में पीम नरेदन मोदी पर भी तंज कसा है गोम्ती के किनारे अभी तो केवल फपारा और थोड़ी सी लाइट लगाई है उसी में लोग अपनी सेल्फी खीच रहें अभी पूरा तयार नहीं हुआ है इसी तरह बनारस में अभी तो केवल मशीने पहुची है जो वर्णा बिलकुल नाला बन गई थी जिस वर्णा के बारे में कोई सोचता नहीं था सब जमीने कबज़ा कर ली थी लोगों मुझे खुशी है इस बात की कि अधिकारी गड़ों ने ये देखते हुए कि उसके आसवाद बहुत लोगों ने कबज़ा किया है बहुत बड़े पैमाने पर नोटिस मिला है लोगों अब अगर बनारस में नोटिस मिला होगा हम तो MP है नहीं वहाँ पर तो कौन लोग है कभी कभी आरोप हम पर लग जाता है कि हम जमीन कबज़ा कर लेती है अब नोटिस बनारस में जादा है तो मैं समस्ताव पास साफ हो जाएगी आखिरकार कौन लोग है बहराल चुनाव कभ होंगे ये तो चुनाव आयोग ताई करेगा लेकिन खास बात ये है कि UP में जल चुनाव पर CM अखिलेश का बयान ठीक उसी दिन आया जिस दिन उन्हें अपने मंत्री मंडल का विस्तार करना था साफ है CM अखिलेश अदव अब चुनावी मोड में है उनकी कोशिश पार्टी और कारेकरतां को भी जल से जल चुनावी मोड में राने की है विरो रिपोर्ट इंडिया डोडिक्रो सेवन तो मंत्री मंडल विस्तार के साथ साथ इस तरह के संकेतों को क्या समझा जाए बरहाल मंत्री मंडल में शामिल ना किये जाने से अब नाराज समाजवादी पार्टी के विधायक शाकिर अली ने एक खुले आम पार्टी नितरत्व के खिलाफ मोड चक खुल दिया है सुमवार को शाकिर अली ने मुलायम पर हमला बोलने के लिए आजम खान की पुराने बयानों का जिक्र किया शाकिर अली ने कहा कि जब S.P. छोड़कर आजम खान बागी हुए थे तब उन्होंने मुलायम को RSS का एजिंट तक एडाला था शाकिर ने वो बयान भी याद दिलाया जिसमें आजम खान ने मुलायम को हरी घास का साब कहा था S.P. विदायक शाकिर के मताबिक आज तक ना तो आजम खान ने अपना बयान वापिस लिया ना ही मुलायम ने कोई सफाई दी मुदायक शाकिर अली यहीं तक नहीं रुके सीधा हमला बोलते वे आजम खान को मुसल्मान, मदर्सा, मदारिस, पॉल्वी और मस्जिद का दुश्मन तक करा दिया हम पार्टी के समर्पित कार करता हो नेता है मैं अक्लेजी को बढ़ाई देता हूँ हमको मांते हैं, मैं उनको मांता हूँ, मैं शुपाल जी को रही बात मुसल्मान को साधने की बात तो जी आउदीन मुसल्मान की विकर्पनी बन सकते इसलिए बगल में ही कौमी एकतादल के साथ जो घटना घटी है उसका रीक्सन हुआ और उससे बड़ा रीक्सन हो चाहिना हो आजम भाई हैं आजम भाई के साथ मने फोर एम लगा जा और बाद में फाई फैम लगा दिया तो चार मुसल्मान, चार एम के तो एदम कट्र भी होती हैं मुसल्मान के, मौलाना के, मदर्सा के और मदारिस के रहे पांचवाँ, पांचवाँ हैं, तो मुझे लगता है कि नेता जी से भी इनकी कुछ नाराज़ की है मुलाना आजम सांप भी, इसलिए एक बार बोले थे जब निकाले गए थे उन्होंनों कहा था, कि नेता जी को मैं तीस बरस से जानता हूँ मुझे ज़्यादे कोई ने जानता, ये दोती करीचे हाप पन पहिनता है और हरे घास का सांप है, ना तो नेता जी ने इसका खंदन किया और आजम सामने इसकी कभी बात की, और अब फिक और मुल्क उसके पहले दिया था तो शाकिर अली के बागे सूर तब निकले हैं जब उन्हें अखिलेश मंतरी मंडल में शामिल नहीं किया रसल सुमवार को जब अखिलेश मंतरी मंडल का साथवा विस्तार हुआ, पांच मंतРЕशों को शपत दिलाए गई CM अखिलेश ने तीन मंत्रियों को काबिनेट मंत्री का दर्जा दिया जबकि दो मंत्रियों को राज्यमंत्री स्वतंत्रे प्रभार बनाया गया अब मंत्री मंडल विस्तार से ठीक पहले अखिलेश यादव ने सुमवार को मनुझ पान्डे की क्याबिनेट से छुट्टी भी कर दी अखिलीश यादव ने अपनी नई टीम बनाए साथवी बार अखिलीश यादव ने अपने काबिनेट का विस्तार किया कई विधायक अपसरकार का हिस्सा बन गए हैं लेकिन जो मीद थी वो नहीं हुआ नई टीम के नाम पर अखिलेश यादव पुराने चेहरों को ही साथ ले कर आए नई टीम में कोई युबा चेहरा नहीं था अब हम आपको बताते हैं कि अखिलेश यादव के साथवे मंत्री मंदल विस्तार में किस-किस ने शपत ली सबसे पहले बलराम यादव ने मंत्रीपत की शपत ले अखिलेश सरकार में बलराम यादव की दुबारा एंट्री हुई है 21 जून को अखिलीश यादव ने बलराम यादव को तब बर्खास्त कर दिया था जब कौमी एकतादल के समाजवादी पार्टी में विले कुले कर विवाद हुआ था बलराम यादव को फिर से काबिनेट मंत्री बनाया गया है इसके बाद नारद राय को शपत दिलाई गई इनकी भी दोबारा एंट्री हुई है नारद राय को भी कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया है इसके अलावा अखिलीश मंत्री मंडल में बलिया सिवधायक जियाउद्दीन रिजबी को भी जगा मिली है हालांके उन्होंने आश्यपत नहीं ली इनने भी कैबिनेट मंत्री बनाया गया है अखिलीश मंत्री मंडल में शामिल होने वाला एक और एहम नाम है रविदास महरोत्रा का लकनो सेंटरल से विधाएक राविदास महरोत्रा को स्वतंत्र प्रभार मंत्री बनाया गया है एसे ही शारदा परताप शुकला को भी मंत्री मंडल में जगह मिली है शार्दा शुकला को भी स्वतंत्र प्रभार दिया गया है बतादे के अखिलीश मंत्री मंडल में चार जगा पहले सिखाली थी जबकि एक जगा आज बनाई गए जब मंत्री मंडल विस्तार से पहले अखिलेश यादव ने मनोश पांडे को मंत्री मंडल से बाहर का रास्ता दिखाया मनोश पांडे साइंस एंड टेक्नोलोजी मिनिस्टर थे बताया जा रहा है कि बीजेपी से नजदी की होने की वज़ा से मनोश पांडे को हटाया कया है लकनो सेविनीश विध्यार्ती के साथ वेरा रपोर्ट इंडिया 24-7 और वहीं बीज़ोपी अध्याक्षामिट शाह यूपी में कमल खिलाने की मिशन में जूट कए हैं बारा बंकी में कारे करताओं के बूद सम्मिलन को संबोधित करते वे शाह ने सियम अखिले श्यादव पर निशाना साधा और दावा किया कि बीज़ोपी यूपी में दो तिहाई बहुमत से सरकार बनाएगी यूपी की सियासत से पिछले डेर दशक से बेदखल बीजेपी को इस बार प्रदेश में कमल खिलाने का असार दिखने लगा है लिहाजा बीजेपी इस मौके को किसी भी हलात में गवाना नहीं चाहती 12 बंकी में बूथ मैरेजमेंट के माहिर खिलाडी शाह ने 14 जिलों से उम्रेब बीजेपी के बूथ कारेकरताओं को यूपी में जीत का मंत्र दिया कारेकरताओं की भारी भीर से उत्साहित अमिर्शाह ने एलान कर दिया इस बार यूपी में दो तिहाई बहुमत से कमल खिलेगा कि उत्तरफदेश में क्या होगा कैसे जुनाव आगे पड़ेगा क्या परिणाम हमारी इच्छा के मुकुल तो आएंगे मगर एक कारेकरताओं का सहलाब देखकर आज मेरी स्रग्दा बंदरी है दो तिहाई बहुमत से बाजपाती सरकार यहां बनने जा रही है 2014 लोग सभा चुनावों के दौरान यूपी में मिली अप्रत्याशे सफलता के सुत्रभार अमिद शाही है यूपी की सियासत की नब्स को भाब सके अमिद शाह ने अपने पूरे भाशन के दौरान मायवती का जिक्रत नहीं किया और यूपी के सियम अफ्ले शादव को निशाने पर रखा शाह ने कौमी एक्तादल के विलय और अलगाव को नाटक करार दिया साथ ही यूपी में साढ़े तीन सियम होने का दावा किया अभी अभी चाचा जी ने मुक्तार अंसारी की पाइटी का विलय कर दिया मालूम है न आपको मालूम है अग बतीजे को घुस्सा आ गया कि हम दिले नहीं मानेंगे अरे भाई चाचा बतीडा नूरा कुस्ती और जगे पे करना यूपी की जहनता मान चुकी है ये नाटक है आप इसी प्रकार के लोगों के सहारे राग्यती करते हैं देखेए दो टार्चा मिलकर एक होता है दो टार्चा मिलकरे एक अकिलेश खूद तीसरे नेताजी खूद और आधा आजम Kwam सारे तीन सारे तीन मुख्यमंत्री जहां सालसर्ण करते हो उस कभी भला नहीं हो सकता इस कभी मैखास कभी बूत कारेकरताओं को संबोधित करते हुए अमिच शाह ने मोधी सरकार की उप्ला भियां गिनाई और केंदर सरकार को दलितों, पिछडों और महिलाओं का हितैशी करार दिया अरे बढ़ी सरकार के आने के बाद विकास का दावा करते हुए बीजेपी अध्यक्ष अमित्शा ने यूपी के पिछडे पन के लिए एसपी बीएसपी को जिम्मेदा ठहराया और कहा कि केंदर सरकार के दे योजनाओं को यूपी सरकार लागू ही नहीं करती यूपी की सियासत में प्रचार तंत्र के मामले में बीजेपी फिलहाल लीड लेते हुए दिख रही है इसकी बज़ा है शाह की रणनीती और उनका मैनेजमेंट जिस तरह से अभी से यूपी में चुनावी माहौल को सैयार किया जा रहा है उससे साफ संकेत मिल रहे हैं कि आने वाले कुछ दिनों में घमासान चरम पर होगा ब्यूरो रिपोर्ट इंडिया 24-7 तो यूपी में चुनावी माहौल की तयारी दिखाने के बाद आप बात करते हैं पुजन समाज पार्टी से अलग हुए स्वामी प्रसाद मौरे की जिने लेकर केन्रिय मंत्रिय और बीज़पी के नेदा राम शंकर कठेरिया ने बड़ा बयान दिया है राम शंकर कठेरिया ने ये कहा है कि स्वामी प्रसाद मौरे बीज़पी में शामिल होंगे उन्होंने ये भी कहा कि बीएसपी में पैसे लेकर टिकेट दिये जाते हैं वहीं समाजवादी पार्टी पर भी निशाना साधा राम शंकर कठेरिया ने कहा कि समाजवादी पार्टी अंतिकले से जूज रही है और सपा अंतिकले से अपने आप खतम हो जाएगी और वहीं यूपी के राजवपाल राम नाइट ने फिर कहा है कि क्याराना मामले पर रिपोर्ट उन तक पहुँशने से पहले लीग हो गई सोबार को कानपूर पहुँचे नाइट ने कहा कि या तो संतों ने वो रिपोर्ट लीग की होगी या फिर मुख्यमंत्री को देने के बाद उनके दफ्तर में किसी ने ये बात सही है कि मेरे पास जो संतों ने कहराना के सम्मंद में रिपोर्ट दिया वो रिपोर्ट मेरे पास आने के पहले ही अकबार की माध्धम से लोगों को मालूं कुआ अब ये दो बाते हैं कि एक तो संतानों संतों ने वो रिपोर्ट लीग की होगी या फिर मुख्यमंत्री जी को देने के बाद उनके कारेले में सिखिसिने की होगी बात उत्राखन की करते हैं जहां अगोशित तोर पर चुनावी बिगुल तो बच चुका है बीज़ेपी और कॉंग्रेस अपनी अपनी रणनीती बना रही हैं वहीं क्षेत्रिय पार्टियों की बात करें तो आगा में विधान सभाचुनाव में अपने आपको निरनायक भूमिका में देख रही हैं रिपोर्ट देखिए असपर बीज़ेपी अध्यक्ष अमिच्शानी 25 जून को हरिद्वार में इस रैली के साथ ही विधान सभाचुनाव का एलान कर दिया बीज़ेपे की आकरमक रणनीती ने उत्राखन की शेत्रे पार्टियों की नीन दुड़ा दी है अभी उत्राखन्ड क्रांती दल अपनी खिसत्ती सियासी जमीन को फिर से साधने में जुट गई है यहां की परिसदंपतियों को बेच रही है, यहां बाहर के लोगों को भरतिया पैसे लेके कर रही है उत्राखण का cardiovascular का बहुत-बहुत मुद्दा है कि हम बाहरी बरतियों को रोकेंगे अथानेश वंगे को रोदगार की बात करेंगे यूपी की सत्तापरकाबिस माजवादी पार्टी उत्राखण में विकास और लोकायुक्त न्युक्ति के मुद्धे पर हरी श्रावत को घेने की तैयारी कर रही है S.P. आने वाले दिनों में राची में बड़ा आंदोलन करने की भी तैयारी कर रही है वही आम आदनी पार्टी उत्राखन में भरष्टाचार स्वास्त सेवाओं की बधाली को चुनावी बनाने की तैयारी में है वर्तमान में इनके मुख्वंती उनके बड़ी फजियत हो जाएगी आम आदमी पार्टी उत्राखन में उत्राखन की समस्याओं को देखते वे चार पांच मुख्य चीजों पर अपना फोकस कर रही है हमारे लिए जो सरकारी शिक्षा का मुद्दा बहुत बड़ा है हमारे लिए स्वास्त का मुद्दा सरकारी स्वास्त का मुद्दा एक बहुत बड़ा मुद्दा है अगले दस जिनों में कुछ नए रशनात्मक आंदोलन भी फ्रष्टाचार के तौर पर लाने वाले है इधर शेत्रे दलों से अलग सत्ताधारी कॉंग्रिस 2017 विधानसबा चुनाव में और मजबूती से आने का दावा कर रही है कॉंग्रिस नेता जोट सिंग बिष्ट का दावा है कि पार्टी ग्राउंड स्तर पर काम कर रही है और आगामी चुनाव में विकास ही पार्टी का मुख्य अजेंडा होगा जमानत जफ्त होने की नोबता है राचे गचन के बाद उत्राखंड की सियासत में तीसरे मोचे ने हमेशा बड़ी भूमी का निभाने की कोशिश की है लेकिन अभी सफल नहीं हो पाई है हाला कि उत्राखंड कॉंग्रिस दल सत्ता में भागिदार जरूर है लेकिन उसकी भी जमीन खिसकती जा रही है 2017 का विधान सबाचुनाव कई शेत्रियों दलों की किस्मत का अफ्तैसला करेगा दहरादून से सुनू सेंग के साथ ब्यूरो रिपोर्ट इंडिया 247